नमस्कार आप देख रहें यूपी तक और आपके साथ मैं हूँ सुश्मा प्यम मोधी और सीम योगी के खिलाफ बोलने वाले एक यूट्यूबर को यूपी पुलिस ने गिरफतार किया है मनमोहन मिष्वरा इसका नाम है जिससे जॉनपुर पुलिस ने चिनन इसे गिरफतार किया है अब आप सोच रहे हूँगे कि ये मनमोहन मिष्वरा कौन है, क्यों उसे पुलिस ने गिरफतार किया, क्या मामला इसके खिलाफ दर्ज हुआ है तो वो आपको बताएंगे सबसे पहले ये जानिए कि मनमोहन मिश्वरा जिसकी उबने करीब साट साल बताई जा रहे है उसके एक वीडियो को लेकर जॉनपुर कोतवाली थाने कैसे चो संजीव मिश्वरा ने खुद संग्यान लेते हैं फायार दर्ज की और उसके बाद सर्विलांस के जर्ये मनमोहन मि लोकेशन को ट्रैक किया गया और पता किया गया और उसके बाद जॉनपुर पोलिस पहुत जाती है चिन्नए मनमोहन मिश्वरा को गिरफदार करने तो सुनिए कि जॉनपुर एस पी इस मामली में क्या कहते है पीम मोधी पर अपमाजनक टिपड़ी को लेकर के एक जिपतार तो पोलिस का कहना है कि मनमोहन मिश्रा ने अपने वीडियो के जरिये कोविड महामारी के दौरान डर फैलानी की कोशिश की और इस वजह से उसकी गरफदारी हुई है और इसको लेकर मनमोहन मिश्रा के खिलाफ आईपीसी की धारा 505 यानि सारजनिक शरारत से सम्मंधित बयान देने के तहट मामला दर्ज किया गया है पोलिस ने सूचना प्राद्योगी की अधिनियम और महामारी रोग अधिनियम के प्रावथानों को भी लागू किया है तो चन्नाई से ग्रफदारी होती है उसके बाद जॉनपर पुल इससे जॉनपर लेकर आती है कोट में पेश किया जाता है और फिर इसको जील भेज दिया जाता है कतना पराण प्राणा ये बेडियो में बेशिकली एक बात की यहीं है और वहथे चीजों की जारी है इसनल सामिल किया जा रहा है सच्छम टिम के द्वारा और अगरिन करवाई जाछे होगि आप लोगों से अवगत करा पुलिस से संग्यान लिया प्रभाजिन दिश्य कोतवाली द्वारा मुकदमा पंजिक्रित करा गया है सोसल मीडिया में वीडियो लगातार फैल रहा था तो कई लोगों ने उनसे हमसे और बाकी जगा संपर किया कि इस तरह की एक वीडियो है जिससे ऐसा महल हो रहा है तो उनकी बात को सुनते हुए सोताय संग्यान में लेकर प्रभाजिन दिश्य कोतवाली द्वारा ये मुकदमा पंजिक्रित किया गया सर कहां से रप्तारी भी एक चाज़े जगे है लेकिन मनमोहन मिश्रा कौन है और इसका जौनपुर कनेक्शन क्या है जरा वो भी तफसील से जानिये तो जो जानकारी मिल रहे है उसके मुताबिक मनमोहन मिश्रा जौनपुर के सुरेरी का मुल्लेवासी है और पिछले करीब 30 साल से ये चिन्नई में अपने पूरे परिवार के साथ रह रहा है वो चिन्नई उपनगर के माधवरम में परिवार के साथ रह रहा था धारा प्रवाह ये तमिल बोल लेता है और कहा ये जा रहा है बताया ये जा रहा है कि मिश्रा सरकारी सेमाओं और प्रमाण पत्रों का लाब उठाने के लिए चन्नदई में उत्तरभारतिये जो मज़ूर होते हैं उनके परिवार होते हैं उनके लिए एजन्ट के रूप में काम कर रहे थे तो मनमुहन मिश्रा अपनी यूट्यूब चैनल से पियम मोधी और सियम योगी के खिलाप लगातार बयान दे रहा था और इसको लेकर ही उसके उपर सवालों के तो हमें जौनपूर से ये रेपोर्ट भेजी हैं राजकुमार सिंग ने देखते रहे यूपे तक